Hello friends, BAMS AYUR GYAN के यूट्यूब चैनल में आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। मैं dr_imran_ahmad आप सभी के बीच आज एक नई वीडियो के साथ उपस्थित हुआ हूं। दोस्तों, यदि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel BAMS AYUR GYAN को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी इसी वक्त चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे द्वारा दी गई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे Ayurvedic medical officer यानी कि एएमओ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एएमओ एक गवर्नमेंटेड जॉब होती है। इसके लिए आज हम बात करेंगे क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, इसका सिलेबस क्या होता है, यानी कि इस एग्ज़ाम में किस प्रकार के या किस सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आते हैं और इस क्वेश्चंस की क्या मार्किंग होती है, क्या माइनस मार्किंग होती है और Ayurvedic medical officer यानी कि एएमओ में कैसे सिलेक्शन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का यह वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे एएमओ यानी कि Ayurvedic medical officer के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो यदि बात करें एलिजिबिलिटी की, क्या योग्यता होनी चाहिए, तो Ayurvedic medical officer के लिए degree in Ayurveda of a recognised university और स्टेटरी स्टेट बोर्ड और counselling of equivalent recognised under the Indian medicine central counselling act यानी कि 1970 के अंतर्गत किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या फिर बोर्ड से आपके पास बीएमएस की डिग्री, आयुर्वेदा की डिग्री होनी चाहिए। और साथ साथ एनरोलमेंट ऑन स्टेट रजिस्टर और सेंट्रल रजिस्टर ऑफ आयुर्वेदा यानी कि आपको स्टेट रजिस्टर में एवं सेंट्रल रजिस्टर में उसका एनरोलमेंट होना जरूरी होता है। यह भी बात Ayurvedic medical officer के लिए एलिजिबिलिटी के बारे में। अब हम बात करेंगे एएमओ के सिलेबस यानी कि किन किन सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आते हैं और इस एग्ज़ाम का टाइप यानी कि पैटर्न क्या होता है। तो यदि बात करें सबसे पहले हम एग्ज़ाम के टाइप के बारे में, तो इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि बहुविकल्पी क्वेश्चन आते हैं। और यदि बात करें हम किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें आपका बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ आयुर्वेदा, स्वास्थ्य व्रत, पंचकर्मा, निदान, काय चिकित्सा, योग से, अगतंत्र से, शल्यतंत्र से, कौमार व्रत, प्रस्तुति तंत्र, रसायन, बाजीकरण, शालाक्य तंत्र और जनरल नॉलेज से क्वेश्चंस आते हैं। जी हाँ दोस्तों, कहने का तात्पर्य यही है कि आपने अपने बीएमएस यूजी में जो सब्जेक्ट पढ़े हुए होते हैं उन्हीं से लगभग क्वेश्चंस आते हैं। यह भी बात Ayurvedic medical officer के सिलेबस के बारे में।
अब हम बात करेंगे कि Ayurvedic medical officer के लिए क्वेश्चंस कितने आते हैं और कहां-कहां से आते हैं। तो यदि बात करें हम कुल प्रश्नों की संख्या के बारे में तो कुल 150 प्रश्न होते हैं, जिनमें से 120 प्रश्न आपके BMS UG से आते हैं और 30 प्रश्न आपके जनरल नॉलेज यानी कि जीके से होते हैं। अब हम बात करेंगे इन प्रश्नों की मार्किंग कैसे होती है। तो यदि बात करें हम प्रश्न की मार्किंग के बारे में तो 150 क्वेश्चंस में प्रति प्रश्न एक नंबर यानी कि एक मार्क पर क्वेश्चन, कुल मिला के 150 मार्क का पूरा पेपर होता है। और यदि बात करें इसमें माइनस मार्किंग के बारे में तो इसमें वन थर्ड की माइनस मार्किंग होती है, यानी कि यदि आपका तीन प्रश्न गलत हुआ तो एक सही प्रश्न काटा जाता है। यह भी बात मार्किंग और माइनस मार्किंग के बारे में। अब हम सबसे लास्ट में बात करेंगे कि Ayurvedic medical officer में सिलेक्शन मोड क्या है। तो यदि बात करें हम सिलेक्शन मोड की तो दो प्रकार के मोड होते हैं। पहला आपका होता है रिटन एग्जाम यानी कि लिखित परीक्षा होती है। लिखित परीक्षा के बाद आपका इंटरव्यू होता है। तो ये भी बात कुल मिला के Ayurvedic medical officer के बारे में, उसका एग्ज़ाम पैटर्न, एग्ज़ाम कैसे होता है, योग्यता क्या है, क्वेश्चन कितने आती हैं, सिलेबस क्या होता है, साथ साथ इसका सिलेक्शन मोड क्या है। उम्मीद है आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो पे लाइक करें, कमेंट्स करें। साथ ही साथ यदि आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो हमें वीडियो में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और साथ-साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने सहपाठियों के साथ एवं अपने कॉलेज ग्रुप में शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video. Subscribe BAMS AYUR GYAN on Telegram, YouTube, Facebook and Instagram.